सभी को मेरे प्रणाम। अष्टकर्म निवारण की ये जो पूजा सीरीज है उसका आज हमारा सिक्स्थ सेशन है और इस सेशन के अंदर हम नाम कर्म के ऊपर जो वीर विजय जी महाराज साहब ने पूजा की रचना की है उसको देखने वाले हैं। हमारे साथ सिरोही से आदरणीय रमेश भाई कोठारी जी जुड़े हुए हैं। मैं उन्हें आमंत्रित करता हूं jain शाला के इस मंच के ऊपर और उनसे विनती करता हूं कि आज के इस सेशन का शुभारंभ करें। प्रणाम रमेश भाई।
जय जिनेन्द्र।
जी।
हाँ, नील भाई, मेरे सभी सुनने वाले हमारे श्रावक श्राविका भाई बहनों को सभी को मेरा जय जिनेन्द्र। क्षमा भी चाहता हूँ कि पिछली बार सेशन पूरा नहीं हो पाया, सिरोही थोड़ी छोटी सी जगह और यहाँ पे नेटवर्क का प्रॉब्लम भी रहता है, तो उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। और वैसे भी संवत्सरिक प्रतिक्रमण के बाद सभी से खमत खामना सबसे पहले मैं करता हूँ, और जाने अनजाने मुझसे कुछ भी भूल हुई है तो उसके लिए मैं क्षमा याचना करता हूँ। खमाउसा हम लोग कहते हैं, तो मैं सभी को खमाता हूँ। और आज हम परमात्मा को अपने याद करके कि हमारा सेशन बिल्कुल निर्विघ्न रूप से संपन्न हो। तो आज का जो है नाम कर्म की बात है, नाम कर्म का जो छठा कर्म शास्त्रों में दिया है, इसकी सबसे बड़ी सरल बात यही है कि ये संसार जगत में एक मनुष्य बहुत ही खूबसूरत दिखता है, एक मनुष्य बिल्कुल भद्दा सा दिखाई देता है, एक मनुष्य अपने को देखने में भी उसकी हाव भाव, उसका बॉडी लैंग्वेज, उसका जो एक तरह से जो पूरा सुडौल शरीर है, उससे हम लोग आकर्षित होते हैं, वो इतना आकर्षक होता है। और एक ये है कि जिन्हें देखते भी लगे कि यार ठीक है, ये पास भी बैठेगा तो आपको असहज स्थिति पैदा करता है। ये सारे शरीर और शरीर के जितने भी संबंधित अंग प्रत्यंग है, इनके कण कण की जो रचना करता है वो नाम कर्म है, क्योंकि इसके अलावा कोई ऐसा कर्म है नहीं जो हमारे दैहिक किसी स्वरूप को कैसा बनाना है उसके लिए और कोई कर्म नहीं। आपने एक बहुत बढ़िया किया इसका जो आपने सभी को इसको एडवर्टाइज विज्ञापन किया आज के लिए, उसमें आपने चित्रकार की वो उसकी तस्वीर छापी है। ये बिल्कुल आपने वही किया है जो इस कर्म की विशेषता है, इसकी चारित्रिक विशेषता है कि एक चित्रकार होता है, वो एक चित्र बनाता है। अब वो चित्र कभी बहुत खूबसूरत बन जाता है, उसकी परिकल्पनाओं से भी आगे निकल जाता है। और एक चित्र है कि वो बनाते बनाते उसमें विभत्स हो जाता है, भदा सा हो जाता है, आ, बिल्कुल हॉरर जिसको कह सकते हैं कि भयानक जैसा दिखने लग जाता है। ये नाम कर्म भी एक चित्रकार के समान ही है। ये क्या, इसका भी यही काम है कि कर्मों का हिसाब किताब रखता है और उसी के अनुसार नरक, देव गति, नरक गति, मनुष्य गति, त्रियंच गति के अंदर जाने के लिए किस नाम कर्म का उपयोग होगा, ये हम पिंड प्रकृति में भी देखेंगे, क्योंकि इसका सबसे बड़ा नाम कर्म का काम ही है कि इंद्रियां, वर्ण, गंध, रस, स्पर्श, अपयश, सुस्वर, दुस्वर, दुर्भग, सुभग, ये सारे काम करता है वो नाम कर्म करता है। तो इसकी चारित्रिक विशेषताओं के लिए अपना बीच बीच में मैं बताता जाऊंगा, लेकिन प्रवचन सार में इसकी एक बहुत ही बढ़िया बात कही। प्रवचन सार में लिखा है कि नाम कर्म आत्मा के अरूपी तत्व यानी अरूपी शुद्ध भाव को आच्छादित करके और उसे नरक, मनुष्य, त्रियंच या देव गति के अंदर प्रदान करता है, इसलिए वो नाम कर्म कहलाता है। तो ये इससे सरल परिभाषा हो ही नहीं सकती। हमारी आत्मा का जो अरूपी शुद्ध स्वभाव है और उसी में अशुद्ध स्वभाव भी आ जाता है, क्योंकि आत्मा तो अपने हिसाब से किसी भी तरह की कोई भी राग द्वेष के अंतर्गत बंधी हुई होती है। हम अगर कर्म को एक जनरली परिभाषा में लेते हैं मान लो, तो निश्चित बात है कि कर्म की सबसे पहले हम प्रकृति बंद देखेंगे, उसके बाद प्रदेश बंद देखेंगे, अनुभाग देखेंगे, स्थिति बंद देखेंगे। ये इसी तरह से इस कर्म की भी बहुत सारी विशेषताएं भी हैं, बहुत सारे उसके शुभ और अशुभ, इसके मूल, मूल रूप से हम देखें तो शुभ और अशुभ। इसके बाद इसका पूरा का पूरा विधान शुरू होता है और ये करीब 305 प्रकृतियां इसकी है, जिसमें पिंड प्रकृतियां भी हैं, प्रत्येक प्रकृतियां भी हैं, बहुत सारी है जिसको हम धीरे धीरे डिस्क्राइब करेंगे। लेकिन मैं एक मूल बात पे आ सकता हूं कि नाम कर्म की उपार्जना कैसे होती है, ये एक मूल बात है। तो इसमें बहुत ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं है जैसे दूसरे कर्मों में आया उपार्जना के संबंधित, लेकिन इसमें सिर्फ चार कारण है। शुभ कर्म की उपार्जना करनी है तो हमें काया की सरलता, यानी कि हम काया के द्वारा कोई भी किसी भी तरह की कपट प्रवृत्ति ना करें, तो ये काया की सरलता होगी। फिर आती है भाषा की सरलता, हमारे बोलते समय किसी भी तरह की वक्रता ना हो, आक्रोशित भाषा ना हो, अभद्र भाषा ना हो, या कटु भाषा नहीं हो, या किसी को अच्छी ना लगे, मृदु भाषा ना हो, तो ये कर्म हमारे शुभ कर्म की उपार्जना होती है। उसी तरह से अभिसंविधान, अभिसंविधान यानी कि हम जो भी संवाद करते हैं या किसी भी तरह का किसी से मन वचन काया से जो भी इसका जुड़ा होके किसी तरह का एक लेन देन या व्यापारी कुछ भी कह सकते हैं, तो इसको हम अभिसंवादन कहते हैं। ये थोड़ा सा जटिल है लेकिन हम इसको आगे समझेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि आपके पास भावों की सरलता है, आपके मनोभाव में कहीं छल नहीं, कहीं कपट नहीं, कहीं किसी तरह का किसी को धोखे देना या ठगी करना नहीं है। तो ये शुभ कर्म की उपार्जना होती है, नाम कर्म की। और इसके प्रतिफल भी इस कर्म में एक एक दिए हुए हैं कि अगर हम शुभ कर्म की उपार्जना करते हैं, जैसे पराघात है, आदि है, इनके सारे कर्मों की बात करें तो इसमें ये भी दिया है कि अगर ऐसा ना करें तो जैसे हमने काया की सरलता ना की, हमने काया के या मतलब हम छल कपट या किसी से भी हर वक्त निजी जीवन में रोज की जीवन शैली में करते हैं तो निश्चित रूप से अशुभ कर्म का। तो अष्टावक्र जी आपने अगर नाम सुना हो, ये अष्टावक्र जी ज्ञान के अंदर उनके के समान कोई सृष्टि में उस समय प्रकृति ने कोई जन्म नहीं दिया था, लेकिन उनके पूरे शरीर के आठ वक्र यानी आठ भावों में विभक्त था और वो इतने कुरूप दिखाई देते थे कि लोग उन्हें देखते ही हंस पड़ते थे। उसके लिए बहुत बड़ी एक रामायण में किताब वो कथा भी आती है, अभी समय नहीं है मैं आपको उस कथा का। तो इसी तरह से ये काया की अगर सरलता, काया की हम छल कपट करते तो अशुभ नाम कर्म की उपार्जना करते हैं। किसी को भी अपन ने बहुत ही ज्यादा आक्रोशित भाषा में, भद्द भाषा में या वक्र भाषा में या किसी भी तरह की गंदी भाषा में बोलते हैं तो ये भी अशुभ नाम कर्म की होती है। और सबसे बड़ी बात यह कि संविधान किसी से भी करते हैं, यानी कि हम उससे किसी भी तरह का कोई डीलिंग करते हैं, कोई व्यापार भी करते हैं, किसी भी तरह की कोई हमारे बीच में मध्य कोई बात है, तो वो अगर हम संविधान के रूप में करते हैं, यानी मन वचन और काया को उस मिथ्यात्व में ले जाके करते हैं, तो निश्चित रूप से भी अशुभ कर्म। और चौथा सबसे बड़ी बात है कि भाव की सरलता। आपके मन में आप अगर भाव शुद्ध लिए हैं तो आत्मा का जो अरूपी शुद्ध स्वभाव है वो आपको निश्चित रूप से उसी के अनुसार देवायु या मनुष्य आयु में आपको पुनर्नामकरण के उस उपार्जन की वजह से आपको शुद्ध स्वरूप आपको वो जन्म मिलेगा। तो बात यह कि नाम कर्म का जो हम अगर फल भोग की बात करते हैं, सिर्फ चार कारण और चार फल भोग हैं। अगर उनका नहीं करते तो निश्चित रूप से शुभ नाम कर्म की उपार्जना होती है। लेकिन बात यही है कि इस प्रकृति, इसकी तो मुख्य प्रकृतियां चौदह हो जाती हैं। चौदह में वो सभी आ जाती है, गति से शुरू होता है और तीर्थंकर प्रकृति तक चलती हैं।
यानी ये नाम कर्म है कि तीर्थंकर भगवान भी नाम कर्म की निर्जरा नहीं हुई तो तीर्थंकर पद नहीं प्राप्त कर पाते, उनका भी मोक्ष मुक्ति या केवल ज्ञान संभव नहीं होता है। तो ये गति, जाति, शरीर, अंग, उपांग, बंधन, संगातन, सहनन, इस तरह की चौदह पूरी है, अनुपूर्वी और विहार गति, ये सारी चौदह इसके अंदर प्रत्येक गतियाँ भी आठ हैं और प्रत्येक गतियाँ आठ प्रकृतियाँ होने से बाईस, फिर यश और स्थान, ये दोनों त्रस और स्थान और होने से कुल बयालीस मुख्य प्रकृतियाँ आ जाती है। हालाँकि उसके बाद इन बयालीस प्रकृतियों से 93 प्रकृतियाँ आती, उनसे 103 आती है और उनके बाद उनके प्रभेद हो जाते हैं, वो 67 आते हैं। ये प्रकृतियाँ कुल मिला के 305 है। तो इसकी चारित्रिक विशेषता में सबसे पहली विशेषता यही आती है कि इतनी प्रकृतियों के भेद किसी कर्म में नहीं है और किसी कर्म में नहीं होने से ये एक विशेष नाम कर्म जो है ये विशेष गुण रखता है। दूसरी इसकी पिंड प्रकृतियाँ भी अन्य सभी कर्मों से ज्यादा होने के साथ साथ इसके अंदर सबसे बढ़िया कि सूक्ष्म अति सूक्ष्म, अगर आप इसके अंदर किसी भी तरह का सवाल ढूंढते हैं उसका उत्तर इन 305 प्रकृति के भेद प्रभेद में आपको मिलेगा। jaindharm और कर्म के, jaindharm का कर्म सिद्धांत पूरे पूरे विश्व के किसी भी धर्म से इसीलिए अपने आप को विशिष्ट बनाता है कि उसके अंदर आपके किसी भी प्रश्न का अनुत्तर नहीं है, उत्तर बिल्कुल हाजिर है। आप किसी भी तरह का प्रश्न आपको इस कर्म प्रकृति, कर्म स्वभाव इसमें मिलेगा ही मिलेगा। तो हम ये और कह सकते हैं, सबसे बड़ी बात यह है कि पिंड प्रकृतियों के अवान्तर भेद प्रभेद अगर कोई पढ़े, कोई समझना चाहे, तो उसके बाद उसके पास किसी और चीज की जरूरत नहीं होती है। क्योंकि उदय उदीर्णा ये 122, इसमें दो प्रकृतियाँ मौनी की भी शामिल हो जाती है, मौनी कर्म की, सत्ताधिकारी, और सत्ताधिकारी में एक सौ अट्ठावन प्रकृतियाँ शामिल हो जाती है। सबसे बड़ी बात है कि ये कर्म न तो शास्त्रों ने अच्छे से समझा है, न कोई समझ सका है, ये अभी कुछ रहस्य लिए हुए है इस कर्म नाम कर्म की। हालाँकि अघाती कर्म है, अघाती कर्म होने से इस कर्म का सबसे बड़ी बात एक ही है कि इसकी निर्जरा भी होती जाती है, लेकिन फिर भी ये कर्म अभी कुछ गूढ़ रहस्यों को लिए हुए हैं, जिसको आगमों में भी न उसकी विवेचना हुई है। उन रहस्यों के साथ साथ हम ये कह सकते हैं कि इसीलिए मेरे अपने 60 साल के ये पूजा के कार्यक्रम की जीवन में सिर्फ 4 बार पूजा हुई और 5वीं बार मैं खुद आपके सामने इन पूजाओं को लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ। तो सबसे पहले हम प्रकृतियों की बात करते करते हम बीच में चलेंगे, इसकी विवेचना भी थोड़ी-थोड़ी करेंगे क्योंकि एक साथ संभव ही नहीं है।
और वैसे भी एक बात हम कहें कि अपनी शुद्धात्मा, जो हमारी आत्मा का शुद्ध स्वरूप का अनुसंधान करना है, तो हमें पूजा का माध्यम इससे सरल माध्यम हो नहीं सकता। तो हम प्रथम पूजा को आरंभ करते हैं और धीरे-धीरे उसके सरलार्थ में भी जाएंगे और धीरे-धीरे हम इसके कुछ अगर गूढ़ अर्थ हैं तो उसको भी समझाते जाएंगे। तो ये पहली पूजा है जिसको पिंड प्रकृति के विच्छेदन के लिए कहा गया है। पिंड प्रकृति जो मूल रूप है, जिसकी बयालीस प्रकृतियां मैंने आपको पहली बताई, उसके बाद उससे आगे तो पहली प्रकृति नमो अर्हत सिद्धाचार्य पाध्याय सर्व साधुभ्य। पिंड पयड़ी चौद पखल वर लो, अभिषेक करूं अरहंत जो, ज्ञान दशा रलिया मलीर लो। कर ज्ञानी कर्म नो अंत जो, ज्ञानी नी गोठड़ी मीठड़ी रे लो, ज्ञानी नी गोठड़ी मीठड़ी रे लो। अभिषेक करूं अरहंत जो, ज्ञानी नी गोठड़ी मीठड़ी रे लो। पहली पूजा जैसे कि हमारी अष्ट प्रकारी पूजा का पूजा की प्रथम पूजा होती है और वो जलाभिषेक के साथ होती है। और जलाभिषेक की इस पूजा का महत्व तब भी बढ़ जाता है कि हम उस मूर्ति को जो जिसका जलाभिषेक कर रहे हैं उसके अगर अपनी आत्मा को आत्मसात करने की कोशिश करें तो निश्चित आप ये महसूस करोगे कि मेरी ये आत्मा जो अरूपी शुद्ध स्वभाव स्वरूप है, तो ये निश्चित रूप से इस जलाभिषेक मुझे स्वयं को अनुभव हो रहा है। तो यहाँ पे ये की गई है कि हे प्रभु, मैं अपने भावों को धारित करके, आप तो बिल्कुल वैसे भी आप तो मल रहित है, मैल रहित है, काम रहित है, राग द्वेष रूप रहित है, आप कषाय रहित है और त्रिलोक में पूज्य हैं, लेकिन मेरा क्या, मैं तो आ, मैं तो अभी भी उसी में हूं जिस गति में मेरा भ्रमण चल रहा है। तो आपको इस जलाभिषेक से कोई सरोकार नहीं, क्योंकि आपको इनकी चीजों की जरूरत नहीं है।
ये बिल्कुल इस पूजा में बहुत बढ़िया ढंग से बताया है कि आपको इस किसी चीज की जरूरत नहीं, लेकिन मैं अपने कर्मों का प्रक्षालन कर रहा हूं, मैं अपने पुण्य के संचयन के लिए कि मेरा पुण्य थोड़ा संचित हो जाए, ये अभिषेक मनोभाव से कर रहा हूं। हे भगवान, हे परमात्मा, हे जिनेश्वर, मेरे नाम कर्म जो कि नट के समान है, नट विविध रूप धारण करता है, नट से मतलब है जिसे हम बहुरूपिया भी कह सकते हैं, ये उसी के समान है। ये विविध रूप धारण करता है, विविध रूप रचता है, लोगों से लोगों को मोहित करता है। तो मेरा भी यही नाम कर्म है जो मुझे विविध रूपों में जन्म दे रहा है। जन्म मरण के इसके बीच में मेरा नाम कर्म की निर्जरा नहीं हो पा रही है, इस निर्जरा के लिए मैं आपका जलाभिषेक करता हूँ। अब इसमें क्या है कि इस पूजा को पूरी तरह से हम देखते हैं तो इसके जैसे हमारे शरीर में अंग प्रत्यंग, जैसे मैंने अष्टावक्र जी की बात कही थी, तो अंग प्रत्यंग के लिए आकृति, खंड खापन, नील काला वर्ण, बहुत मोटा, सभी प्रकार का ये कर्म अशुभ नाम कर्म की वजह से ऐसे शरीर की अवस्था प्राप्त होती है। और इस प्रथम पूजा में वही चौदह प्रकृतियां जो मैंने आपको बताई थी, जाति गति से लेकर तीर्थंकर पद की जो गतियां, उसमें चौदह जो हैं, जो कि जिसे हम ये कह सकते हैं कि चौदह वाली में सबसे अंतिम प्रकृति है विहाय गति, यानी आनुपूर्वी स्पर्श, और इसके बाद आती है विहाय गति। तो ये गति की जो चौदह पूरी प्रकृतियां, प्रत्येक प्रकृति की बात नहीं करता, वो आठ प्रकृतियां इसके अंतर्गत आएंगे। तो ये प्रकृतियां जिसमें हम वापस एक बार, अगर आपको ध्यान नहीं आ रहा तो मैं फिर से बोलता हूं, अंग जो हमारे शरीर के अंग के संबंधित है, गति, जाति, शरीर, अंगोपांग, बंधन, सहनन, संस्थान, संग्रहण, वर्ण, गंध, रस, स्पर्श, अनुपूर्वी, और सबसे अंत में चौदहवीं वही विहायो गति। ये जो चौदह पिंड प्रकृति है, इसे हम मान सकते हैं कि ये मूल रूप में हमारे नाम कर्म का पूर्ण रूप से आधार है। इसके बाद फिर भेद प्रभेद सारी चीजें आती जाएंगी। अगर इन चौदह प्रकृतियों को हम समझ लेते हैं, ये समझने जैसी है, तो निश्चित रूप से नाम कर्म की निर्जरा भी होती है और उपार्जना शुभ कर्म के साथ होती है, क्योंकि इसमें शुभ कर्म का भाग दिया ही है कि आप चार में से बहुत ही संक्षिप्त में शुभ कर्म को लिया है। वही एक बार पुनः रिपीट करूंगा, काय की सरलता, भाषा की सरलता, भावों की सरलता और अविसंवादन, ये सारे इसी शुभ नाम कर्म के लिए बड़े उत्तरदायी हैं। तो अब हम दूसरी पूजा के लिए चलते हैं। दूसरी पूजा है जो स्थावर दशक, जिसके मैंने बात की थी, त्रस दशक और स्थावर दशक। तो अभी स्थावर दशक की चेतना, अब ये स्थावर दशक दस प्रकृतियां इसी में आ रही हैं। तो अपन दूसरी पूजा ले रहे हैं।
लाल सुरंगी साहिबो रे, लाल सुरंगी साहिबो रे, बिन में रंगेला। लाल सुरंगी साहिबो रे, साते शुद्ध समाचरी रे पूजिशु अमे रंगेला। केसर चंदन सुघसी रे, स्वामी विलोपन अंगेला। स्वामी विलेपन अंगेला, लाल सुरंगी साहिबो। ओ बसंती पवन पागल ना जा रे ना जा रोको कोई। इस गीत में भी रोको कोई एक लास्ट शब्द आया जो मैंने आपको सिर्फ राग की पहचान के लिए गाया था। ये फिल्मी गीत है जो जिस देश में गंगा बहती है उसमें आया था। बड़ा प्यारा और सुंदर गीत है। हम स्थावर दशक कर्मों की उपार्जना ना करें, इसको रोकें तो बहुत ही कितने ही संकटों से बचा जा सकता है। तो ये सबसे पहले तो इस पूजा का मूल क्या कहना है, सरलार्थ में क्या कहना है हम उस, तो यहाँ पे बताइए कि सात प्रकार की शुद्धियां धारित करके हम आनंद के साथ प्रभु की चंदन पूजा करते हैं। अब केसर चंदन के साथ अब मेरा भगवान जो केसर और चंदन का जब योग हुआ तो मेरे भगवान अब लाल सुरंग की जैसे दिखने लगे, सबसे शोभित। और मैंने इसी वजह से आज मैंने भी स्वयं ही लाल वस्त्र धारण किया है कि परमात्मा के लाल सुरंगी साहिबोरे, इसके ऊपर बहुत सारे स्तवन बने हैं बाद में भी, और कभी मौका पड़ा तो मैं आपको इसके बहुत अच्छे हमारी परिकल्पना के हमारे परमात्मा जैसे केसर चंदन का हमने उनकी पूजाएं की नवंगों की, तो कितने सुंदर दिखाई दे रहे हैं, ये हमारी परिकल्पना है। लेकिन इसी परिकल्पना को अगर हम एक पल के लिए भी अपने मन में उतारते हैं और सभी को याद करते हैं, निश्चित रूप से आपके कितने ही कर्मों की निर्जरा हो जाती है।
एक छोटा सा उदाहरण भी है जो कि परमात्मा mahavir के साथ राजा श्रेणिक चलते जा रहे थे और बीच में एक कपिल नाम के साधु तपस्या कर रहे थे। खड़े खड़े तपस्या चल रही थी। श्रेणिक महाराजा ने कहा कि आ, ये हे भगवान, इनको कौन सी गति प्राप्त होगी, ये इतनी भारी तपस्या कर रहे हैं। तो भगवान कहते हैं कि अभी अगर इसको इस, अगर इसकी मृत्यु होती है तो निश्चित रूप से त्रियंच गति प्राप्त होगी। तो कहा भगवान ऐसे कैसे हो सकता है? तो वो इसलिए हो सकता है कि अभी हम गुजरे थे तो जो तुम्हारा वेश धारण किया हुआ है और तुम्हारे सैनिकों का, उससे उनको बहुत क्रोध आया है और इस क्रोध की वजह से वो त्रियंच का उन्होंने कर्म की, नाम कर्म की उपासना कर ली और त्रियंच गति में नाम कर्म इनको ले जाएगा। तो अब क्या होगा? तो आगे चलते जाते हैं, फिर उन श्रेणी महाराजा कहते हैं कि अब तो क्या अब फिर उनका त्रियंच गति से निर्जरा भी होगी, क्योंकि उन्होंने बहुत ज्यादा पश्चाताप कर लिया है और बहुत ज्यादा पश्चाताप के साथ ही ये अघाती कर्म था, निर्जरा होगी। इस छोटी सी संक्षिप्त कहानी को मैंने कह के की, लेकिन बात यह है कि ये निर्जरा भी सहज उपलब्ध है। ये नहीं कि हम निर्जरा के लिए और जन्म लेने पड़ते हैं, अगर इसी जन्म में भी हम उनकी निर्जरा, और इसका सबसे जो बड़ा जज कौन है? हमारी आत्मा स्वयं। अगर हमने किसी की भाषा की वक्रता के साथ बात की या काया की वक्रता के साथ बात की तो निश्चित रूप से या कपट छल किया है तो हमारी आत्मा समझती है, लेकिन उसको हम अगर निर्जरा के लिए फिर उन भावों को लाते हैं तो यहाँ पे यही बात की कि स्थावर दशक की प्रकृतियों को जाते हैं तो 10 प्रकृतियां आती है। और ये प्रकृतियां सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें सूक्ष्म नाम कर्म से लेकर दसों प्रकृतियां हैं। अपर्याप्त है, साधारण नाम कर्म है, अस्थिर नाम कर्म है, शुभ नाम अशुभ नाम कर्म है, और जिसको कहते हैं दुस्वर नाम कर्म। ये दुस्वर की परिभाषा भी आपने जानी थी। और सबसे बड़ी बात है कि अनादे कर्म, आपने जो नील भाई एक जिज्ञासा भी जाहिर की थी, इससे क्या है कि जीव को हम कितना भी सत्य कहें तो भी उसको अगर सत्य ना लगता है तो आपके अनादे कर्म की उपार्जना है। और अगर आप अपनी भाषा की सरलता से उसको अगर सरलता के साथ और आपकी अगर ये उपार्जना तो आपका सत्य यथा रूप से उसके मतलब अनादे कर्म की उपार्जना नाम कर्म की वजह से उसके मन में उतर जाती है कि ये व्यक्ति बहुत सत्य बात करे। और इसमें सबसे अंतिम है और वो है स्थावर दशक की अंतिम प्रकृति, वो बड़ी डेंजर है। और वो डेंजर इसलिए कि इसमें अपयश नाम कर्म दसवीं प्रकृति में आ जाता है। और ये कर्म ऐसा करता है कि ये हर वक्त ये जीव कितना भी अच्छा काम कर लेता है, कितना भी सुंदर से सुंदर करता है, तो फिर भी निंदा का, अपमान का, आलोचना का भागी होता है। और ये इसके पीछे सिर्फ एक मात्र है अपयश नाम कर्म। तो ये दसों दस प्रकृतियां हैं, इनके सब अलग अलग। मैंने सिर्फ जो ज्यादा इंपॉर्टेंट थी उन्हीं को अनादय है, अपयश है, या एक अपन ये भी कर सकते हैं कि हमारे जो अंग उपांग जो है अस्थिर होते हैं, किसी का हाथ छोटा है, किसी का पैर छोटा है, किसी के कान दोनों बराबर समान नहीं दिख रहे हैं, किसी की एक आंख छोटी एक आंख बड़ी है, ये भी अस्थिर नाम कर्म की वजह से होता है। और ये उपार्जना होती है, अगर हम इसकी निर्जरा नहीं करते हैं तो हमें अगले जन्म में इन सारे डिफेक्ट के साथ, ये शारीरिक दोषों के साथ, अंग और उपांग के दोष लिए हुए हमें जन्म लेना पड़ता है। तो अब हम तीसरी पूजा पे जा रहे हैं। तीसरी पूजा है ये, इसी की जो बयालीस में से बत्तीस प्रकृतियां हो गई, दस प्रकृति में त्रस दशक निवारण पूजा है। जैसे स्थावर दशक किया, ऐसे त्रस दशक है। ये इसका बिल्कुल उलट है एक तरह से। अगर इसको समझना चाहें तो जो हमने अशुभ स्थावर दशक यानी अशुभ प्रकृति है, और त्रस दशक में यही शुभ बन जाती है, उसी का आएगा। हम इसको लेते हैं पहले पूजा में। रहो रहो रे रस भरे दो घड़ियां, दो घड़ियां दिल से अड़िया, रहो रहो रे रस भरे दो घड़ियां, दो घड़ियां दिल से अड़िया, रहो रहो रे रस भरे दो घड़ियां। कुसुमनी पूजा करी फल मांगू, परमात्म पाऊं पड़िया। कुसुमनी पूजा करी फल मांगू, परमात्म पाऊं पड़िया। पुण्य उदय त्रस नाम धरायो, पुण्य उदय त्रस नाम धरायो। अब तुम वार नहीं पड़िया, अब तुम वार नहीं घड़िया, रहो रहो रे रस भर दो घड़िया।
इतनी सुंदर रचना है वीर विजय जी ने, उन्होंने अमरत्व प्राप्त किया है। और सबसे बड़ी बात है कि अष्टकर्मों की और कोई हमारे आचार्य भगवान पूजाओं की रचना कर ही नहीं सके। तो इसमें इतनी सुंदर विवेचना है कि इसके बारे में अगर एक अलग से लेक्चर रखें तो भी कम पड़ता है कि रहो रहो रे रस भर दो घड़िया, दो घड़िया दिल से अड़िया। वो परमात्मा से एक रिक्वेस्ट करते हैं कि हे प्रभु, सिर्फ दो घड़ी के लिए मेरे अंतर में आप प्रवेश कर दीजिए, अंतस में प्रवेश कर दीजिए, मेरा ये हृदय पूरी तरह से खाली है और आपका प्रवेश का इंतजार कर रहा है। तो मैं पुष्प लिए हुए आपके समक्ष इसी बात के लिए उपस्थित हुआ हूं कि हे, मैं आपके चरण स्पर्श करते हुए आपके चरणों में पड़ा हूं कि मेरा ये जो त्रस नाम है, ये मेरे त्रस दशक, जो इस त्रस दशक में जो भी मेरी अवस्था है, जैसे हो सकती त्रस हो, बादर हो, पर्याप्त हो, प्रत्येक हो, स्थिर हो, शुभ हो, सुभग हो, सुस्वर हो, आदय हो, यश कीर्ति हो, किसी भी तरह की मेरी जो कर्म की है मेरी ये शुभ स्थिति, ये मैं आपके चरण स्पर्श करते, पुष्प आपके चरणों में रखते हुए कहता हूँ कि सिर्फ दो घड़ी के लिए मेरे अंदर आप प्रवेश कीजिए, मेरे हृदय में रहिए। और मेरा हृदय, मेरा जो इसको मैं अपना आपके लिए आवास स्वरूप मानता हूँ। आपको यहाँ पे पल दो पल गिनने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ दो घड़ी भी आप रुक जाते हैं तो मेरा कल्याण हो जाएगा। अब बात ये है कि ये जो स्थावर दशक है, ये मतलब अपने जैसे गत पूजा में देखा कि अपना प्रकृति जो अशुभ प्रकृतियां थी, जिसे हम स्थावर दशक कहते हैं, ये बिल्कुल उसका उलट हो जाता है। इसमें पाप बंद नहीं होता है, पुण्य बंद होता है। यानी कि ये ऐसा त्रस दशक है जिसमें त्रस यानी कि हम अपनी इच्छा अनुसार गति को प्राप्त करते हैं। गति कहते हैं दुर्गति और गति या संगति, संगति और दुर्गति और गति, ये तीन भाग हैं। तो त्रस दशक का अगर हमारे कर्मों का उपार्जना हुई है, निश्चित रूप से आपकी इच्छा है कि मेरी गति भगवान ऐसी करना, और ये पुष्प चढ़ाते हुए भी वही मांग रहे, तो भगवान से क्या मांगा कि मेरे मन में ही आ जाओ आप, मेरे आत्मा में ही प्रवेश कर जाओ। ऐसे ही बादर, यहाँ पे बादर गति का यूं अगर शास्त्रीय अर्थ देखते हैं तो सूक्ष्म स्वरूप होता है, लेकिन स्थूल शरीर अशुभ नाम कर्म में गया जो कि स्थावर दशक में था। तो यहाँ पे ऐसा ऐसा शरीर मांगा है कि जो सुडोल हो, सुंदर हो, सूक्ष्म हो, ज्यादा ऐसा टेढ़ा मेढ़ा ना हो। यहाँ पे तीसरे पे पर्याप्त की भी आती है, और पर्याप्त में हम ऐसे अगर छोटी सी बात में कहते तो आहार, शरीर, श्वास, भाषा, इंद्रिय, इन सबका समायोग होता है।
फिर प्रत्येक क्या थी, यानी स्वतंत्र शरीर। जैसे वनस्पति काय में भी अनेक जीव होते हैं, लेकिन कई स्वतंत्र जीव भी वनस्पति काय में भी जन्म लेते हैं, जिनको कोई छूता तक नहीं। ऐसे कई जीव प्रकृति के मतलब वेजिटेशन में जिसको हम कहते हैं कि पौधा या वृक्ष के रूप में होते हैं। इसी तरह स्थिवर शरीर के अवयव, शरीर जो अंग प्रत्यंग है वो बिल्कुल अस्थिर ना हो के स्थिर हो जाए। अस्थिर कैसे? कि वक्र होता है। इसी तरह से शुभ सुभग, यानी कि नाभि के ऊपर के जो अवयव हैं वो सुंदर दिखें। एक एक चीज की बड़ी सूक्ष्म अति सूक्ष्म परिकल्पना है। तो नाभि के ऊपर और सुभग यानी कि अन्य जीवों को भी दिखाई दे। जैसे आप किसी को भी अच्छे लगते हैं तो इसका निश्चित है कि सुभग नाम कर्म की आपके पास उपार्जना है। इसी तरह से सुस्वर यानी कि अप्रीतिकर आपके मुख से निकलेगा ही नहीं। जैसे मैं हूं, हो सकता है कि मेरे भाषा की वक्रता से कभी ऐसे बात बोलता हूं, चाहे मेरा व्यवसाय में हो, तो वो अप्रीतिकर बात होती है, तो निश्चित रूप से मैंने दुस्वर की उपार्जना की। लेकिन सुस्वर है तो अप्रीतिकर नहीं लगेगा। ऐसे आदे, जैसा कि अपने पीछे भी कहा कि वाणी को आदरणीय बनाना सत्य वचन है। अब यहाँ पे सत्य वचन आया तो आदरणीय अपने आप बन जाएगी। और इसी तरह से यश कीर्ति, ये तीर्थंकर नाम पद के लिए भी काम करता है। तो ये हमारी तीसरी पूजा में इस त्रस दशक निवारण की बात थी। अब चतुर्थ पूजा लेते हैं जिसमें प्रत्येकस्थ निवारणा है, यानी प्रत्येक प्रकृतियां जो आठ हैं उसकी अपन बात करते हैं। पहले पूजा लेते हैं। आज गई मन केरी शंका, जब तुम दर्शन दीठ जी, दूर गई लोक सन्नाचारी, आगम अमियत मीठ जी, आज गई मन केरी शंका। गुरु लघु अंगे एक न होवे, अगरु लघु ते जान जी, सासु सास लहे पजतो, सासु सास प्रमाण जी, आज गई मन केरी शंका, जब तुम दर्शन दीठ जी, आज गई मन केरी शंका।
जब परमात्मा को हमने अपनी आत्मा में वास करने का अगर भाव रखा है तो परमात्मा भी प्रवेश करने में थोड़ी सी भी चूक नहीं करते, वो निश्चित आते हैं, हम उनको पहचान नहीं पाते हैं। परमात्मा कभी भी आपसे दूर नहीं है, वो आप ही के अंदर ही है। एक बहुत छोटी सी संक्षिप्त सी कहानी है, शायद समय के हिसाब से ही मैं चलना पड़ेगा। वो उसमें ये कि एक व्यक्ति बहुत परमात्मा का 24 घंटे स्मरण करता था। एक बार उसने उस गांव में जाने की सोची कि मैं दूसरे गांव में चला जाता हूँ, तो बहुत ज्यादा वहां पे रे, जो रेगिस्तान था वो गर्म था, चलते चलते बेहोश हो जाता है। बेहोश होने के पहले वो परमात्मा को याद करता है कि हे परमात्मा, मुझे अब मेरे तेरी जरूरत है, और बेहोश हो जाता है। वो जैसे ही जागता है तो पंद्रह बीस कदम चलते वो टीला क्रॉस करता है, रेगिस्तान में टीले होते हैं तो गांव दिखाई देता है। पीछे मुड़ के देखता है तो उसके दो पांवों के उसको निशान दिखाई देते हैं। उस निशान के बाद वो परमात्मा को उलाना देता है कि हे परमात्मा, मैंने तुम्हारी 24 घंटे भक्ति की, लेकिन तुम मेरे संकट के समय नहीं आए, आखिर मुझे ही ये पैदल क्रॉस करना पड़ा। परमात्मा तुरंत अवतरित होते हैं, अवतरित होते ही कहते हैं कि तूने नहीं किया, मैंने पुत्र, मैं तुझे आवाज दी उसी समय आ गया था। तो क्या आप क्यों झूठ बोलते हो, ये मेरे दोनों पैरों के निशान है, आप होते तो आपके भी पैर। तो क्या मैंने तुझे गोदी में उठा लिया था, ये मेरे पैर के निशान है, तेरे नहीं है। बात ये इस चौथी पूजा में सबसे बड़ी बात की कि आज गई मन तेरी मेरी शंका। यहाँ पे परमात्मा का कोई उलाहना नहीं है, परमात्मा को किसी तरह का कोई व्यंग्य नहीं कि आप नहीं आते हो बुलाने से। ऐसे बहुत सारे भजन और गीत बने कि तुम बुलाने से नहीं आते, तुम ऐसा नहीं करते, बुलाना होता ही नहीं है कि परमात्मा तो अंदर ही है। तो आज गई मन केरी शंका, जब तुम दर्शन दीर जी, दूर गई लोक सन्नाचारी, आगम अमियत मीर जी। अब कितनी बड़ी बात है कि इसमें जो प्रकृतियां जो आई है उनका पूरा का पूरा विवरण आ गया। कौन सी? प्रत्येक प्रकृतियां। प्रत्येक प्रकृतियां किनको कहते हैं कि जिनकी निर्जरा के बिना, ये आठ प्रकृतियां की अगर निर्जरा नहीं होती है तो आपका मूल रूप से जो कर्म की सत्ता वो पूर्ण तरह से समाप्त नहीं होती। परमात्मा आज ये यहाँ पे भाव क्या, परमात्मा आज आपके मात्र दर्शन से, मात्र मैंने आपको देखा, मुझे एक आपके, आपका दृष्टि में स्वरूप प्राप्त हुआ और मेरी सारी समाप्त हो गई शंकाएं। मैं, मुझे किसी तरह की शंका नहीं कि आप मुझसे अलग हो, मुझसे विलग हो या मुझमें नहीं हो। तो ये एक कितनी सुंदर है। और इसकी क्या वजह होती है, वो आठ प्रकृतियां। अब इसमें कहते हैं कि अगुरु लघु, फिर उच्छ्वास, उपघात, पराघात। जैसे कि पराघात के बारे में भी हमने बात की थी, तो ये यहाँ पे अपराघात और पराघात दोनों चीजें। पराघात में क्या, जीव प्रतिपक्षी और प्रतिवादी दोनों के द्वारा अपराजय हो जाता है।
उसको फिर कोई हरा नहीं सकता। ये इस प्रत्येक प्रकृति की शुभ उपार्जना की वजह से होता है। तो उसी से आतप आता है, निर्माण आता है, उद्योत आता है और तीर्थंकर पद, जो मैंने आपको कहा कि बयालीसवा जो अंतिम पद है वो तीर्थंकर पद कहाँ से? जाति गति से शुरू होते यहाँ पे। तो ये हम कहते हैं कि अगर तीर्थंकर पद प्राप्ति के निर्माण भूत कर्म जो पुद्गल बाकी बच जाते हैं और वो निर्जरा होते तीर्थंकर नाम कर्म की वो निर्जरा हो जाती है। और हमारे परमात्मा भी उसी की निर्जरा के बाद, अब परमात्मा को तीर्थंकर नाम कर्म से कितना जूझना पड़ा है भगवान mahavir को, क्योंकि उनसे पहले के तीर्थंकर का विवरण हमें नहीं। तो ये एक थोड़ा सा लंबा सब्जेक्ट है, लेकिन उन्हें भी तीर्थंकर नाम कर्म भोगना पड़ा और निर्जरा भी की। तो अभी क्योंकि वो भी तो आखिर त्रिलोक के स्वरूप हुए तो नाम कर्म की निर्जरा के बिना संभव नहीं था। तो ये जो आठों प्रकृति, यहाँ पे एक कल्पना की है कि हे प्रभु, धूप की पूजा मैं कर रहा हूँ और धूप बिल्कुल निर्धूम होके एक तरह से विलीन हो जाता है। आप भी मेरे अंदर पधार के सारी शंकाएं विलीन हो गई है। ये उसका मूल है। मूल अर्थ के साथ प्रत्येक प्रकृतियों को अलग से हम समझाएंगे, कभी आपके उसमें हम बता सकते हैं। अब हम पहले पांचवी पूजा लेते हैं, जो कि नाम कर्म की स्थिति बंद। मैंने स्थिति बंद की बात की थी, स्थिति बंद ये कर्मों की प्रकृति का चौथा स्वरूप है। तो अपन इसको लेते हैं, मैंने इसके बारे में चर्चा की हुई है इसलिए इसको फिर नहीं करते हैं। प्रकृति बंध में आ, आ, के अंतिम स्वरूप में आती है स्थिति बंद, प्रदेश बंद आ गया, अनुभाग आ गया और अंतिम है स्थिति बंद। तो ये पूजा पहले लेते हैं। दीपक पूजा जो जगाऊं, उत्तर पड़ती मेर हराऊं। दीपक पूजा ज्योति जगाऊं, उत्तर पयड़ी तिमिर हराऊं। साहिब ते तिथि बन खपोव्यो, साहिब ते तिथि बन खपोव्यो। सेवक नो हवे लगते कव्यो। साहिब संसार अटारो, साहिब संसार अटारो, मोहना मुझने तारो। साहिब संसार अटारो, मोहना मुझने तारो, मोहना मुझने तारो।
यहाँ नाम कर्म की उत्तर प्रकृति रूप जो है कि हम जो आत्मा का अंधकार है उसको हटाकर, यानी वही बात जो अरूपी शुद्ध तो आत्मा का जो अरूपी शुद्ध स्वभाव है वो ज्योतिर्मय बनाने का पूर्ण रूप से विवेचन है, क्योंकि ये दीपक पूजा है। तो यहाँ पे ज्योतिर्मय बनाने के लिए श्रावक क्या कहता है, बड़े प्यारी इसमें बात लिखी है, और वो भावपूर्वक कहता है कि आपने जो नाम कर्म की में मुझे जो स्थिति बंद की निर्जरा करने के लिए जो मेरे मेरे जो भाव है वो मुझे दीपक पूजा करने के लिए मैं आपके समक्ष उपस्थित हुआ। स्थिति बंद किसी कहते हैं कि वो कर्म उसके कितना समय तक उदय में रहेगा उसको हम स्थिति बंद कहते हैं। तो यहाँ पे कहते हैं कि मुझे भी मेरे इस स्थिति बंद की स्थिति से मुझे टारो, मुझे हे परमात्मा ये संसार तो अटारो, अटारो का मतलब संसार व्यर्थ है, संसार मिथ्या है, संसार बिल्कुल एक माया जाल है, मोह का स्वरूप है, इससे मुझे टालो, मोहना मुझे मुझने तारो, यानी कि आप हे परमात्मा मुझे इस सबसे, मुझे आप मेरे को इस पूरे भव सागर से तार दीजिए, मुझे आप वैसे भी तारणहार हैं तो मेरा मुझे भी तारो। ये दीपक पूजा में दीपक जलाते हुए परमात्मा को कोई दीपक की आवश्यकता नहीं है, परमात्मा तो आलोकमय ही है, लेकिन दीपक हमारे भावों की अभिव्यक्ति करने का माध्यम है कि हे परमात्मा अब मुझे इस दीपक के समान मेरी आत्मा को भी आप आलोकित करिए, मेरी आत्मा का जो अंधकार स्वरूप है उसको हटाइए। तो यहाँ पे जो बात की है वो जो नाम कर्म की स्थिति बंद की कितनी है, इस सूक्ष्म भी भी है, इनकी स्थिति जो अठारह है, तो ये जो है छठी पूजा है। प्राणी अरूपी गुण निपजावो, प्राणी अरूपी गुण निपजावो, पूजनी पूजर चावोर प्राणी, पूजनी पूजर चा प्राणी अरूपी गुण निपजावो।
अक्षत पूजा जिननी करता, नाम कर्म क्षय जावे। ओ अक्षत पूजा जिननी करता, नाम कर्म क्षय जावे। नामनी सर्व अगाती पयड़ी, वरते निज निज भावे रे। प्राणी अरूपी गुण निपजावो। ये छठी पूजा थी जिसमें नाम कर्म का समूल बंध निवारण की बात की, और इसी की सातवीं पूजा जिसको विच्छेदन के लिए कहा कि ये नाम कर्म का उदय जो है इसका विच्छेद ना हो, पहले हम पूजा लेते हैं, फिर उसके बाद में थोड़ा इसका अर्थ भी कोशिश करेंगे अगर नेटवर्क ने साथ दिया तो। ओ आ, आ, नैवेद्य पूजा भाविये रे, हो पुद्गल आहार ग्रहण रे। नैवेद्य पूजा भाविये, पुद्गल आहार ग्रहण रे। भाग असंख्य रे आहार तारे, निर्जर भाग अनंत। जगत गुरु आप जो रे, जगत गुरु आप जो रे, आप जो पद अनहार रे, ओ हार रे, जगत गुरु आप जो रे। और एक अंतिम पूजा रह गई है, हम पहले इसी को लेते हैं, उसके बाद हम थोड़ा सा विवेचन करेंगे अगर टाइम और नेटवर्क भी रहा तो।
આવી રૂડી ભક્તિમાં પહેલા ન જાણી, પહેલા ન જાણી, પહેલા ન જાણી સ્વામી, પહેલા ન જાણી. સંસારની માયામાં વલોવ્યું પાણી, વલોવ્યું પાણી, પહેલા ન જાણી સ્વામી, પહેલા ન જાણી. ઓ ઓ કલ્પતરુના ફલ લાવીને જીનવર પૂજે રે. ઓ કલ્પતરુના ફલ લાવીને જે જીનવર પૂજે રે. ઓ કાલ અનાદિ કર તે સંચિત સત્તાથી ધ્રુજે રે. કાલ અનાદિ કમત સંચિત સત્તાથી ધ્રુજે રે. સંસારની માયામાં વલોવ્યું પાણી, વલોવ્યું પાણી, પહેલા ન જાણી સ્વામી, પહેલા ન જાણી. આવી રૂડી ભક્તિમાં પહેલા ન જાણી, પહેલા ન જાણી, પહેલા ન જાણી સ્વામી, પહેલા ન જાણી. पूजा का जो था वो तो हमारा एक क्रम पूरा हुआ। पांच पूजा तक की हमने बात की थी और छठी पूजा थी जो कि नाम कर्म बंध के लिए थी कि उसका बंध यानी कि उपार्जना। तो इसमें यह अक्षत पूजा है वैसे भी, तो इसमें सबसे बढ़िया बात है कि इसमें वर्ण चतुष्क यानी वर्ण के रूप में बात की है कि तेजस हो, कार्मण हो, अगरु लघु हो, निर्माण हो, अवघात हो, या आ, मतलब इसी तरह की ध्रुवबंदी की नौ प्रकृतियों को इसमें बताया था। और सबसे बड़ी बात है कि कार्मण शरीर की बात इसमें आती है जो हमें प्राप्त हुआ है। शरीर दो हैं, एक सूक्ष्म कार्मण शरीर भी होता है। तो यहाँ पे जो पूरे चार तरह के वर्णों की भी बात की है। अब ये नामकर्म की सभी प्रकृतियां जो है ये सारी हैं तो अघाती, लेकिन ये इनको अघाती करने के लिए, इनकी निर्जरा करने के लिए क्या किया जाए? तो यहीं पे वीर विजय जी महाराज साहब कहते हैं कि ये भावों से अगर हम पूजा करें, अक्षत का मतलब ये जिस जो कि कभी विखंडित नहीं होता है, टूटता नहीं, उसको अक्षत कहा जाता है। तो हमारे भाव भी उस अक्षत के समान अखंड हो तो ये निश्चित रूप से कि इसकी जो पैड़ी जिसे लिखा है कि नामनी सर्व अघाती पैड़ी, पैड़ी का मतलब प्रकृति हुआ। तो ये जो बात आती है कि ये नौ प्रकृतियां हैं, इनके लिए हम परमात्मा की अक्षत पूजा करते हुए परमात्मा को ये एक अपने भावों की प्रविष्टि करते हुए कहते हैं कि हे परमात्मा, आत्मा का मेरा अरूपी गुण को आप उदय में लाइए। अरूपी गुण अगर उदय में आता है तो निश्चित रूप से मेरे ई कर्मों की निर्जरा हो जाती है। अब इसमें क्या है कि ये सभी आ जाते हैं, फिर वापस स्थावर दशक भी आ जाता है, आतप भी आता है, छेवट भी आता है, संज्ञान भी आता है, हुंडक संस्थान, नरक द्विक, एकेंद्रिय, बेइंद्रिय, तेंद्रिय, चतुर्न्द्रिय और इसी के साथ ही जो तेरह प्रकृतियां थी गुणठान तक ये आती है। तो अब बात यह कि इनकी अलग अलग व्याख्या करना कठिन है क्योंकि समय हमारा करीब करीब होने जा रहा है। तो पूजा के रागों का तो हमारा एक कार्यक्रम समाप्त हुआ, लेकिन प्रकृतियों की बात है तो ये प्रकृतियां बहुत ही विविध, तो ये कुल मिला के तीस प्रकृतियां हुई। ये सारी इसमें सभी आ गई, गुरु लघु चतुष्क भी आ गया, जिन नाम भी आ गया, निर्माण भी आ गया, सूर्य का शुभ योग आ गया, त्रस दशक भी आ गया, औदारिक भी आ गए। बिना जो औदारिक के बिना के चार शरीर को माना है इन प्रकृतियों में, उपांग, वर्णादि, चतुष्क सारे इसमें आ जाते हैं। ये कुल मिला के पंचेंद्रिय जाति की तीस प्रकृतियां हैं पंचेंद्रिय जीवों के लिए। इसमें एकेंद्रिय जीव, बेइंद्रिय जीव, तीन्द्रिय जीव भी आते हैं, लेकिन ये प्रकृतियों के अनुरूप होते हैं। लेकिन ये सारी प्रकृतियां जो मिलती है वो पंचेंद्रिय जीव को, उसको इसमें तो हे परमात्मा, आपकी अक्षत पूजा करते हुए मेरा भाव यही है कि मेरे ये जो नौ कर्म की प्रकृतियों का बंध है, ये मेरा क्षय हो जाए। तो यहाँ पे इस प्रकृति का जो कि अघाती स्वरूप तो है ही है, लेकिन हमारे भाव से ही अगर निर्जरा हो जाती है तो बस इससे आगे कुछ करना ही नहीं है। तो ये भाव कब होगा कि परमात्मा के सामने अष्ट प्रकारी पूजा में जब अक्षत पूजा का विधान आता है तो हम ये भाव परमात्मा के सामने प्रकट करते हुए कहते हैं कि हे परमात्मा, हे प्रभु, प्राणी अरूपी गुण निपजाओ, मेरे, मैं प्राणी मात्र हूं, मेरा अरूपी गुण आप निपजाइए। निपजाइए का मतलब होता है कि मेरे अरूपी गुण, आत्मा का आरोपी गुण का जो शुद्ध स्वभाव है उसको जागृत कीजिए, उसको आलोकित कीजिए। तो सातवीं पूजा आती है, उसमें आया कि नैवेद्य पूजा भाविये रे पुद्गल आहार ग्रंथ। तो यहाँ पे परमात्मा को जगत रूप, जगत गुरु के रूप में माना है। यहाँ पे जगत गुरु की कल्पना की है कि आप मुझे अनहारी पद दीजिए। अनहारी पद क्यों मांग रहे हैं कि ये नैवेद्य पूजा है। नैवेद्य पूजा के मतलब मिष्ठान की पूजा, जिसके प्रति हमेशा हम आकर्षित रहते हैं, हमेशा नैवेद्य के प्रति यानी मिठाइयों के प्रति हम लालायित भी रहते हैं, हमारी इच्छाएं भी होती है कि मिठाइयों को खाते हैं। तो यहाँ पे अणहार पद माना कि मैं कुछ ना खाऊं। एक बहुत बढ़िया बात है कि भगवान mahavir ने, भगवान mahavir के जितने भी उपवास रहे हैं जो हमारे शास्त्रों में लिखे गए हैं, लेकिन ये भगवान mahavir के उपवास थे ही नहीं थे, क्योंकि भगवान mahavir ने जब अपने, अ, अपने संसार त्याग किया था तब वो एक अब बिल्कुल उस अवस्था में चले गए थे कि भूख प्यास लगती ही नहीं थी। और उस समय कहाँ काउंटिंग, काउंटिंग हुई, कौन उसको गणना करता था? यहाँ तक कि तीन चौमासे उन्होंने किए तब तक भी उनके साथ कोई नहीं था। गोशालक भी बाद में जुड़ा और जमाली तो बहुत बाद में जुड़े। तो बात यह कि अनाहार पद ऐसा होता है जहां पे फिर भूख प्यास कुछ भी नहीं लगता, ना मिठाइयों के प्रति आकर्षण रहता है, ना किसी षटरस भोजन की तरह या छप्पन भोग की तरफ आकर्षण रहता है। तो इसमें यही बताया है कि हे परमात्मा मुझे अनहारी पद दीजिए, ताकि जो मेरी ये कुल वर्ण चतुष्क की चार तेजस कार्मण निर्माण अस्थिर द्विक या स्थिर द्विक और अगुरु, ये कुल बारह प्रकृतियां जो ध्रुव हैं, ये ध्रुवोदयी प्रकृतियां हैं, ये सब मेरी अध्रुवोदयी हो जाएं। तो ये जो प्रकृतियों की बात है, यहाँ पे श्रावक भाव से यही कहता है कि प्रतिपल पुद्गलों का जो मेरा हो रहा है वो पुद्गल भी मेरे आहार की तरह हो गए। अब ये कर्म के पुद्गल भी मेरे को एक आहार हो गए कि ये भी मेरे पल प्रतिपल मुझे अपने में लपेट में ले रहे हैं। तो यहाँ पे ये बात है कि यहाँ पे असंख्यात भाग की बात की है जो आहार परि-, परिणाम भाव से होता है। तो परिणाम भाव उसको कहते हैं कि आप उसके प्रति बिल्कुल लालसा छोड़ दीजिए, आप उसके प्रति बिल्कुल वो दिखे तो भी आपको ऐसा लगे कि ये मेरे जीवन में इसका कोई महत्व नहीं है। ये भाव जब आता है तो इसी के लिए सातवीं पूजा का विधान। और आठवीं को भी मैं एक जल्दी से ले लेता हूँ। तो ये आठवीं पूजा में ये सारे जो सप्तक हैं, आहार सप्तक वगैरह, जिन नाम नरद्विक त्रिकंदी वगैरह, ये जो एकादश कुल इक्कीस प्रकृतियां और है, इनका विवरण दिया। लेकिन संभव नहीं है क्योंकि, अ, समय करीब करीब हो रहा है। तो हम ये इन पूजाओं के लिए एक बात जरूर कहेंगे कि नाम कर्म की अगर पूजाओं का आयोजन होता है, जैसे कि बहुत सा ज्यादा जो आयोजन हो रहे हैं वो ज्ञानावरणीय मौनी कर्म या अंतराय का होता है। ये जो अब की नेक्स्ट सेशन में हमारी गोत्र कर्म की पूजा आती है, ये भी बहुत रेयरली होती है। तो मेरा इन सभी श्रावक श्राविकाओं से निवेदन रहेगा कि नाम कर्म को अगर समझना है तो इन पूजाओं का आयोजन करें, गुरु भगवंत को पूजाओं में बुलाएं, वो आपको उसकी प्रकृतियों के बारे में बहुत सरल शब्दों में समझाएंगे भी। और ये जितना समझ में आता है, आप समझ लीजिए कि कल्याण का मार्ग खुलता जाता है। और इसके समझ के साथ ही हमारे इसकी अघाती कर्म की निर्जरा भी अपना बहुत आप समझ रहे हैं और आपने पश्चाताप किया, जो कि मैंने किस राजा श्रेणी और भगवान mahavir के, अ, राजपथ पर चलते हुए एक स्टोरी बताई थी, तो वो भी निर्जरा का ही स्वरूप है।
तो उसमें सबसे बड़ी बात ये कि जो भी व्यक्ति मतलब अगर नाम कर्म को जितना भी समझ पाता है, वैसे तो शास्त्र ये कहते हैं कि ना समझ सका है कोई, ना कोई समझा सका है कोई, तो मैं तो कहीं पे भी गिनती में भी नहीं आता हूँ, लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर हम उसको एक, एक एकाग्रता के साथ उसको समझने की कोशिश करें तो इसको मुख्य रूप से भी समझा जाए तो इसकी चारों प्रकृतियां जो है, दो प्रकृतियां जो शुभ और अशुभ की है, इन्हीं को समझ लिया जाए तो निश्चित मेरा मानना है कि इस कर्म की निर्जरा हो सकती है। आप सभी ने मुझे सुना और इसके संबंधित अगर कोई आपके मन में प्रश्न भी होता है तो आप मुझसे कर सकते हैं। और आ, मेरा ये आ, मेरी समय की सीमा है, लेकिन ये कर्म ऐसा है कि इसके लिए कम से कम चार से पांच दिन अगर होते हैं तो हम इस कर्म की विवेचना बहुत अच्छे से कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं, वरना मैं आपको जय जिनेंद्र करते हुए विदाई लूंगा।
जी, thank you so much Ramesh भाई, इतना सुंदर ये जितनी भी ढाले थी वो हमको आपने गा के सुनाया, कौन से राग है वो भी बताया, और साथ ही साथ नाम कर्म के स्वरूप उसकी प्रकृति के बारे में भी हमें अच्छी खासी जानकारी दी।
जी।
अगर ये किसी को प्रश्न है तो मैं ये सेशन ओपन रखता हूँ, हम दो मिनट तीन मिनट अगर किसी को प्रश्न है तो उनकी जिज्ञासाओं का समाधान करने के लिए रमेश भाई को कह सकते हैं। तो आपको हैंड रेज करना अगर आपको कोई प्रश्न है तो।
इसमें प्रश्न की संभावना बहुत कम है नील भाई, क्योंकि
जी जी, पर प्रश्न नहीं होंगे तो वो लोग हमें भिजवाएंगे तो हम आप तक पहुंचा देंगे और फिर आंसर तो आप दे ही देते हो।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्यों अभी संभावना इसलिए कम है कि इसको समझना बहुत थोड़ा, थोड़ा सा मुश्किल है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, और जैसे आपने बिल्कुल कहा इसकी इतनी सारी प्रकृति भेद है कि डिटेल में समझने के लिए तो हमें काफी अच्छा समय चाहिए।
तो नहीं, वही वही बात है। तो कोई भी अगर बॉक्स आपको प्रश्न भेजे तो आप, मैं उसके लिए तैयार रहूंगा, उनको जवाब दे देंगे।
जी
अन्यथा मैं आप सभी को मैं हृदय से आभार प्रकट करता हूं कि आपने मुझे, और विशेषकर हमारी Jain Foundation टीम को मेरे हृदय से उनको आभार प्रकट करता हूं कि वो एक मुझे मंच भी दे रहे हैं, और मैं असुविधा के लिए उनसे क्षमा याचना भी करता हूं। आ, और नील भाई, दो कर्मों की और व्याख्याएं रह गई, गोत्र कर्म और अंतराय कर्म।
नहीं जी जी
इसमें सबसे आ, मैं आपसे चाहूंगा कि अंतराय कर्म के लिए थोड़ा सा वक्त थोड़ा सा ज्यादा दें आप मुझे, क्योंकि वो सभी के आ, सभी के सामने, सभी को इसका अंतराय कर्म का कुछ ज्ञान है, मेरा ये मानना है।
जी जी
तो हम इसको बहुत अच्छे से डिस्क्राइब या विश्लेषण कर सकते हैं, इसकी विवेचना कर सकते हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल रमेश भाई, हम लोग ऐसे प्लान करते हैं।
ठीक है
जी, तो इसी के साथ हम आज के इस सेशन को विराम देते हैं, और विराम देने से पहले मैं धन्यवाद करना चाहता हूं पुनः Rameshbhai Kothari जी का, और साथ ही साथ जगत के सभी जीवों का कल्याण हो, जगत के सभी जीव हमारे मित्र हैं, कोई भी हमारा वैरी नहीं है, इस भावना के साथ प्रार्थना।
जी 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 जी।
અણુ પરમાણુ શિવ બની જાઓ, આખા વિશ્વનું મંગલ થાઓ, સર્વે જીવો મોક્ષે જાઓ. ખામેમી સવ્વ જીવે સવ્વે જીવા ખમંતુ મે, મિત્તિ મે સવ્વ ભુવેસુ વૈરમ મજ્જન કેણૈ, સર્વથા સૌ સુખી થાઓ, પાપ ના કોઈ આચરો, રાગ દ્વેષથી મુક્ત બનીને સમતા સૌ સમાચરો. सभी को मेरे प्रणाम। jaijinendra. प्रणाम।
jaijinendra.